सो वेलकम फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का डेली न्यूज़ अफेयर्स की सीरीज में। बेसिक नॉलेज के साथ साथ फ्रेंड्स, अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण रहने वाला है। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। इसकी पीडीएफ आप Telegram से डाउनलोड कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि आज की अपडेट क्या कहती है। दोस्तों, आज के डिफेंस टॉपिक में हम बात करने वाले हैं SAAB कंपनी के gripen एयरक्राफ्ट के बारे में। हाल ही में एक न्यूज इससे रिलेटेड निकलकर सामने आई है, जिसमें बताया गया है कि SAAB ग्रुप ने अपने सोशल मीडिया के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से ट्वीट करके जानकारी दी है कि SAAB ग्रुप ये Indian air force की M M F A two point zero वाली डील के आर एफ पी यानी कि रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल के रिस्पॉन्स में अपने अत्याधुनिक gripen E fighter jet को ऑफर करने वाला है। साथ ही कंपनी की तरफ से यह भी कहा गया है कि gripen E aircraft इससे भारतीय वायुसेना को नेक्स्ट जनरेशन की कम्बैट कैपेबिलिटीज और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ऑपरेशनल प्रिपेयर्डनेस मिलेगी, जिसकी मदद से भारत किसी भी क्षेत्र में संभावित खतरों से सफलतापूर्वक निपटने में सक्षम होगा। लेकिन अब यहाँ पे सवाल ये उठता है कि क्या इस फाइटर जेट को भारतीय वायुसेना के द्वारा लिया जाएगा? तो देखिए, इसके बारे में हम थोड़ा सा अच्छे से डिटेल से समझते हैं और यहाँ पे समझते हैं कि एम एम एफ ए क्या है। फ्रेंड्स, अप्रैल 2018 में भारतीय वायुसेना की तरफ से 114 एम एम एफ ए यानी कि medium multi role fighter aircraft के लिए एक रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन जारी किया गया था, जिसको हम शॉर्ट में बोलते हैं आर एफ आई। मतलब ये कि भारतीय वायुसेना इसकी मदद से 114 मीडियम वेट फाइटर जेट खरीदने वाली थी। अब इस प्रोक्योरमेंट का जो उद्देश्य था वो था भारतीय वायुसेना के युद्ध के लिए तैयार स्क्वाड्रनों में चल रही कमी को पूरा करना, क्योंकि हम सभी को ज्ञात है कि आने वाले कुछ समय में मिग 21 और उसके बाद मिग 29 से एयरक्राफ्ट को रिप्लेस कर दिया जाएगा। इसके अलावा अभी भारतीय वायुसेना को देश की रक्षा के लिए फाइटर जेट की कमी और इसके अलावा भारतीय वायुसेना को अभी देश की रक्षा के लिए फाइटर जेट की कम से कम 42 स्क्वाड्रन चाहिए। और यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि एक स्क्वाड्रन में करीबन 16 से लेकर 18 एयरक्राफ्ट होते हैं। लेकिन यहाँ पे दुख की बात यह है कि Indian air force की जो स्क्वाड्रन है वो बढ़ने की बजाय धीरे-धीरे लगातार कम होती जा रही है और इसलिए भारत ने M M F A two point zero का जो टेंडर है उसको जारी किया था। इसके रिस्पॉन्स में फ्रेंड्स SAAB कंपनी के द्वारा अपने सबसे लेटेस्ट फाइटर जेट को ऑफर किया गया है। इसके अलावा SAAB ग्रुप ने एक इंडिपेंडेंट इंडस्ट्रियल बेस स्थापित करने का जो प्रस्ताव है वो रखा है, जो कि gripen सिस्टम को डिजाइन, डेवलप और प्रोड्यूस करने में सक्षम हो। gripen के अलावा फ्रेंड्स कंपनी की तरफ से लाइट कम्बैट एयरक्राफ्ट जिसको हम बोलते हैं L C A M K two और एडवांस्ड मीडियम कम्बैट एयरक्राफ्ट यानी कि ए एम सी ए जैसे इंडिजीनियस फाइटर प्रोग्राम के लिए टेक्निकल सपोर्ट प्रोवाइड करने की भी बात कही गई है। और यदि Bharat Gripen E fighter jet को चुनता है तो SAAB ग्रुप भारत में इंडस्ट्रियल बेस पर भारतीय वायुसेना के लिए 114 एयरक्राफ्ट में से 96 का उत्पादन भारत में ही करेगा। इससे होगा ये कि भारत में एक उच्च तकनीक वाली एम्प्लॉयमेंट क्रिएट होगी। देखिए, अगर भारतीय वायुसेना की हम बात करें तो भारतीय वायुसेना को एक मीडियम वेट का फाइटर जेट चाहिए जो कि राफेल जैसा हो। हालांकि यहाँ पे ऐसा बिल्कुल नहीं है कि वो बिल्कुल राफेल जैसा एयरक्राफ्ट हो, या फिर वो बिल्कुल राफेल जैसा कैपेबल हो। हालांकि उसकी जो कैटेगरी है वो राफेल एयरक्राफ्ट की कैटेगरी में आनी चाहिए। और अगर हम gripen एयरक्राफ्ट की बात करें तो ये एयरक्राफ्ट भारत के एम के टू के लगभग कैटेगरी का विमान है, जो कि कहीं ना कहीं एक लाइट वेट एयरक्राफ्ट है। लेकिन फिर भी कंपनी की तरफ से इसे भारतीय वायुसेना को ऑफर किया जा रहा है और इसलिए कंपनी की तरफ से भारत को फुल ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी देने की भी बात कही गई है। अब देखना यह है कि भारतीय वायुसेना की तरफ से इसको लेकर क्या कहा जाता है। अगर इसके बारे में आपके कोई विचार है तो आप comment बॉक्स में बता सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर लीजिए, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Wish all the very best, thank you so much.